नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Kunal technical solution में। तो दोस्तों कैसे हैं आप सब? मैं उम्मीद करता हूं कि आप जो है बहुत ही ज़्यादा अच्छे होंगे। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं, बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम की बात करने वाले हैं। दोस्तों जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, ये जो है मेरा लैपटॉप है। लैपटॉप के अंदर जो है मैंने पासवर्ड को लगा रखा है, ठीक है। यहाँ मेरा यूजर नेम दिख रहा है और यहाँ जो है ये मुझसे पासवर्ड मांग रहा है। जैसा कि कभी-कभी हम जो है विंडोज़ के अंदर पासवर्ड लगा लेते हैं, हमारे घर में जो है कभी छोटे बच्चे आए हुए होते हैं तब भी हम पासवर्ड लगा लेते हैं। मान लीजिए हम ऑफिस वगैरह में जाते हैं, हमारे लैपटॉप में जो है बहुत ही ज़रूरी डॉक्यूमेंट, बहुत ही ज़रूरी फाइल्स या पर्सनल फाइल्स होती है, इसलिए भी हम जो है पासवर्ड लगाते हैं ताकि कोई भी जो है हमारा लैपटॉप जो है एक्सेस ना कर पाए। तो इसके अंदर क्या होता है, हम जो है पासवर्ड को सेट कर लेते हैं, बट एक टाइम ऐसा आता है कि हमें लगता है कि अब जो है अपने लैपटॉप से पासवर्ड को जो है हटा लेना चाहिए। तो हम पासवर्ड तो लगा लेते हैं, बट हमें ये नहीं पता होता है कि हम जो है लैपटॉप में से पासवर्ड को जो है किस तरीके से हटाएं, ठीक है। तो आज की वीडियो में आपको यही बताने वाला हूं कि आप जो ये पासवर्ड लगाते हैं लैपटॉप के अंदर में, विंडो का जो पासवर्ड होता है, इसको लगाने के बाद जब आप कभी हटाना चाहते हैं पासवर्ड को, तो आप पासवर्ड को जो है किस तरीके से हटा सकते हैं। दोस्तों सिर्फ दो मिनट के अंदर मैं आपको बताऊंगा, सिर्फ दो मिनट मुझे लगेंगे कि इस पासवर्ड को आप किस तरीके से हटा सकते हैं, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा आसान होता है विंडो का पासवर्ड जो है लैपटॉप से हटाना। तो आज की वीडियो में जो है यही मैं आपको बताने वाला हूं। हाँ, अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को जो है सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि हमारे चैनल पर जो है laptop, computer, LCD, LED repairing, computer, laptop secret and tricks related videos आती रहती है। और वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो चलिए दोस्तों चलते हैं लैपटॉप स्क्रीन की तरफ और आपको फटाफट से बताता हूँ कि पासवर्ड जो है हम किस तरीके से रिमूव कर सकते हैं अपने लैपटॉप के अंदर से। तो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, अपना जो है इसके अंदर पहले मैं पासवर्ड डाल लेता हूँ, ठीक है। तो पासवर्ड जो है वो मैंने डाल दिया है। तो पासवर्ड डालने के बाद जो है आप देख सकते हैं मेरा लैपटॉप जो है वो ओपन हो चुका है। तो आप जो है चलते हैं मेरे लैपटॉप स्क्रीन की तरफ और आपको बहुत ही आसानी से बताता हूं कि किस तरीके से जो है आप अपना पासवर्ड जो है लैपटॉप में से किस तरीके से हटा सकते हैं। तो चलिए दोस्तों चलते हैं लैपटॉप स्क्रीन की तरफ। तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं मैं ले आया हूं आपको अपने लैपटॉप स्क्रीन की तरफ। तो फटाफट से जो है मैं आपको बताता हूं कि किस तरीके से जो है आप अपने Laptop Ka Password जो है वो हटा सकते हैं, रिमूव कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना होगा दोस्तों, आपको यहाँ दिख रहा होगा विंडो का साइन जहाँ पे स्टार्ट लिखा आ रहा है, तो इसके ऊपर जो है आपको सिंपली क्लिक करना होगा, ठीक है दोस्तों। यहाँ पे आपको पावर बटन दिख रहा है और उसके ऊपर जो है आपको दिख रहा होगा सेटिंग, तो सेटिंग के ऊपर सिंपली जो है आपको क्लिक कर लेना है, ठीक है। तो ये कुछ विंडो खुल की आएगी, तो काफी सारे ऑप्शंस यहाँ पे दिख रहे हैं। तो यहाँ पे आ, आके जो है आपको दिखेगा अकाउंट्स, ठीक है दोस्तों। तो अकाउंट्स के ऊपर जो है सिंपली आपको क्लिक करना होगा।
अकाउंट के ऊपर क्लिक करने के बाद कुछ इस तरीके की विंडो खुलेगी। इसके बाद जो है यहाँ पे कुछ ऑप्शंस दिख रहे हैं आपको, तो सिंपली आपको क्लिक करना होगा साइन इन ऑप्शंस पे, ठीक है। तो साइन इन ऑप्शंस पे जो है मैं क्लिक कर देता हूँ, ठीक है। तो ये वाली विंडो खुलेगी और काफी सारे ऑप्शंस यहाँ पे जो है देखने को मिल रहे हैं, ठीक है। तो काफी सारे ऑप्शन है, विंडोज हेलो फेस है, विंडोज हेलो फिंगरप्रिंट है, काफी सारे ऑप्शन जो है यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं, ठीक है। तो अभी जो है हमें पासवर्ड को हटाना है बिल्कुल अपने लैपटॉप में से, ठीक है। तो हमें क्या करना होगा, ये पासवर्ड जो आपको दोस्तों यहाँ दिख रहा है ना, password sign in with your account password, ठीक है। तो यहाँ पे जो है हमें क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे देखो आपको रिमूव का ऑप्शन जो है कहीं भी नजर नहीं आ रहा होगा, ठीक है ना। आपको यहाँ पे चेंज का ऑप्शन जरूर नजर आ रहा है, पर यहाँ पे जो है रिमूव का ऑप्शन जो है आपको नहीं दिख रहा है। तो मैं आपको बहुत ही बढ़िया ट्रिक बताता हूँ लैपटॉप में से पासवर्ड को हटाने की, ठीक है। चेंज वाले सिस्टम से ही हम पासवर्ड हटाएंगे, ठीक है। तो दोस्तों कॉन्सेंट्रेट कीजिएगा मेरी वीडियो की तरफ, मेरे बोलने की तरफ कि किस तरीके से जो है मैं पासवर्ड हटा रहा हूं, ठीक है। तो चेंज के ऊपर सिंपली क्लिक करना होगा। चेंज के ऊपर क्लिक करने के बाद दोस्तों ये हमसे पूछ रहा है करंट पासवर्ड, ठीक है। करंट पासवर्ड का मतलब ये है कि अभी जिस पासवर्ड से आप जो है अपना लैपटॉप जो है खोलते हैं, जब आपसे पासवर्ड मांगता है, जो पासवर्ड आप डालते हैं वो पासवर्ड जो है आपको यहाँ पे डालना होगा। तो फटाफट से जो है मैं अपना पासवर्ड डाल लेता हूँ, ठीक है। पासवर्ड जो है मैंने डाल लिया है। डालने के बाद जो है मैं इसको नेक्स्ट पे क्लिक कर देता हूँ, ठीक है दोस्तों। सही पासवर्ड डालेंगे तभी आपके सामने जो है ये वाली न्यू पासवर्ड वाली स्क्रीन आएगी, नहीं तो गलत डालने पर जो है वो नेक्स्ट नहीं होगा, ठीक है दोस्तों। तो बिल्कुल सही पासवर्ड डालना है, पासवर्ड को याद रखना है, ठीक है। तो अब यहाँ से हमें पूछ रहा है new password, confirm password, password hint, ठीक है। अब हमें अगर पासवर्ड चेंज करना हो तो हमें यहाँ पे पासवर्ड डालना है, ठीक है। कोई भी पासवर्ड डाल सकता है। अगर चेंज करना है तो रिमूव करना है, बिल्कुल पासवर्ड हटाना है कि खोलते ही जो है हमें कोई भी पासवर्ड ना दिखे, हमारा लैपटॉप जो है फटाफट से बूट होके विंडोज खुल जाए, बिल्कुल भी पासवर्ड ना डालना हो। तो हमें कुछ भी नहीं करना है, यहाँ पे कोई भी पासवर्ड हमें एंटर नहीं करना है, सिंपली जो है नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है, ठीक है। नेक्स्ट पे क्लिक कर दिया, कोई भी पासवर्ड नहीं डाला, नेक्स्ट पे क्लिक करा और यहाँ पे जो है कुणाल मदान करके मेरा अकाउंट नेम है, ठीक है। और सिंपली यहाँ पे जो है फिनिश कर देना है, ठीक है। तो दोस्तों अब जो है यहाँ पे आप देख पा रहे होगे, बहुत ध्यान से देखिएगा, जहां पासवर्ड वाली जगह थी यहाँ पे ऐड का ऑप्शन आ गया, ठीक है। तो मतलब अब ये कह रहा है कि आप जो है इसमें पासवर्ड ऐड करिए, इसका मतलब जो है पूरी तरीके से हमारा जो पासवर्ड है वो हट चुका है, ठीक है। तो अब मैं जो इसको क्रॉस कर लेता हूं। अब आपको सिंपली कुछ भी नहीं करना है, अपने सिस्टम को जो है यहां से जाकर पावर में जाकर एक बार यहाँ से जो है रीस्टार्ट कर लेना है। बस रीस्टार्ट करने के बाद आपसे ये बिल्कुल भी पासवर्ड नहीं पूछने वाला है, ठीक है। सिंपली जो है आपका बूट हो जाएगा, क्योंकि रीस्टार्ट करने से मुझे कुछ भी नहीं होगा, खामखा में जो है वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी होगी और आपका टाइम वेस्ट भी होगा। रीस्टार्ट करते ही आपसे बिल्कुल भी पासवर्ड वो नहीं मांगने वाला है, आपके Laptop Ka Password बिल्कुल रिमूव हो गया है। तो दोस्तों कैसा लगा मेरा वीडियो नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताएगा। और दोस्तों ऐसी ही वीडियोस देखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हमारे चैनल पे जो है laptop, computer, LCD, LED repairing, computer, laptop secret and tricks से रिलेटेड वीडियोस आती रहती है। तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा और वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा और इस वीडियो को ज़्यादातर शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ में, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को पता लग पाए कि किस तरीके से जो है हम बिल्कुल पासवर्ड को जो है रिमूव किस तरीके से कर सकते हैं अपने लैपटॉप के अंदर। तो दोस्तों जैसा कि आपने देखा, मैंने कितने ही आसान तरीके से आज जो है आपको लैपटॉप पे से पासवर्ड हटाना बताया, रिमूव करना बताया। तो दोस्तों कैसा लगा मेरा वीडियो नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। और दोस्तों इस वीडियो को ज़्यादातर शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ में, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को पता लग पाए, क्योंकि वो जो है कभी ना कभी जो है अपने लैपटॉप में पासवर्ड को लगा लेते हैं, बट जब पासवर्ड हटाने की बारी आती है तो उनको पता नहीं लग पाता कि किस तरीके से जो है अपने Laptop Ka Password हम जो है हटाएं। तो इस वीडियो को शेयर करना जो है बिल्कुल भी मत भूलिएगा अपने दोस्तों को। और दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूं कि हमारे चैनल पे जो है laptop, computer, LCD, LED repairing, computer, laptop secret and tricks related videos भी आती रहती है। तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा और वीडियो को जो है एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। तो दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। इस वीडियो को ज्यादातर शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद दोस्तों आज का वीडियो देखने के लिए।